सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो, आज हम class 11th biology chapter number 2 that is the biological classification, इसका पार्ट 2 करेंगे। पार्ट 1 मैंने अपलोड किया है, वो जाके आप देखना, उस पर अराउंड मैंने 20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। सो, आज हम पार्ट 2, इसका दूसरा पार्ट और ये इसका फाइनल पार्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो आपका ये दूसरा चैप्टर है ये हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे। तो पार्ट 1 मैंने अपलोड किया है, आज हम पार्ट 2 देखेंगे। आज भी हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज इसके डिस्कस करेंगे। तो फिर हम next chapter, chapter number 3 discuss करेंगे, प्लांट किंगडम। सो यहाँ पर आप क्वेश्चन देख सकते हो, question number 21, one of the major components of the cell wall of most fungi is. Option A chitin, option B peptidoglycan, option C cellulose, option D hemicellulose. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A, that is chitin. So जो फंगई हैं आपके या फंजे, इनमें जो सेल वॉल होता है वो बना होता है काइटिन का, ये मेजर कंपोनेंट है इनके सेल वॉल का। आपको पता है कि अगर हम प्लांट किंगडम की बात करें उनमें भी सेल्स में सेल वॉल होता है, वो सेलुलोज का बना होता है। तो जो फंजे हैं इनमें भी सेल वॉल होता है, ये काइटिन का बना होता है। और जो आपके प्लांट किंगडम है उनमें तो सेलुलोज होता है, अगर आप एनिमल किंगडम की बात करें उनमें सेल वॉल नहीं होता है। सो ये पॉइंट याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following statement is wrong. इन चार स्टेटमेंट्स में आपको गलत स्टेटमेंट देखना है, कौन सा फॉल्स या रॉन्ग स्टेटमेंट है। ऑप्शन ए आप देख सकते हो, cyanobacteria are also called blue green algae. Yes, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। पार्ट 1 में मैंने बोला है कि साइनोबैक्टीरिया को हम ब्लू ग्रीन अलगी भी कहते हैं। Option B, golden algae are also called desmids, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये आप चेक करना, टेक्स्ट पे सेंटेंस लिखा है कि जो गोल्डन अलगी हैं इनको हम डेस्मिड्स भी कहते हैं। ऑप्शन सी की अगर हम बात करेंगे, eubacteria are also called false bacteria, यही स्टेटमेंट गलत है। You bacteria को हम ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं, ना कि फॉल्स बैक्टीरिया। सो हमको इन चार में से रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना है, वो यही है ऑप्शन सी। ऑप्शन डी की अगर हम बात करें, phycomycetes are also called algal fungi, yes इनको अल्गल फंजे कहते हैं फाइकोमाइसीट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, chrysophytes, euglenoids, dinoflagellates and slime moulds are included in the following. So जो यहाँ पर मैंने ये बोले chrysophytes, euglenoids, dinoflagellates, slime moulds, ये किस किंगडम से बिलोंग करते हैं या किस किंगडम में हम इनको इंक्लूड करते हैं? Kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Animalia. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, इजी क्वेश्चन है, किंगडम प्रोटिस्टा में आपके ये इंक्लूड होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following are found in extreme saline condition. Saline condition हम कहते हैं साल्टी कंडीशंस को। सो, कौन से यहाँ पर रहते हैं एक्सट्रीम सैलाइन कंडीशंस में? Eubacteria, cyanobacteria, mycobacteria, archaea bacteria. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आर्किया बैक्टीरिया, ऑप्शन डी। ये मैंने पार्ट वन के पहले क्वेश्चन में ही बोला था कि जो आर्किया बैक्टीरिया है ये some of the harsh weather conditions में रहते हैं और कुछ सैलाइन कंडीशंस में रहते हैं, उनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो, which of the following components provides a sticky character to the bacterial cell? Nuclear membrane, option B plasma membrane, option C glycocalyx, option D cell wall. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी ग्लाइकोकैलेक्स। ग्लाइकोकैलेक्स क्या प्रोवाइड करता है बैक्टीरियल सेल को? स्टिकी कैरेक्टर। कौन सा कैरेक्टर? स्टिकी कैरेक्टर, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये भी मैंने कल डिस्कस किया है, जो वायरस होते हैं ये कैसे डिफर करते हैं वायरस से। पार्ट वन के लास्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी मैंने ये डिस्कस किया है कि वायरस कैसे डिफर करते हैं वायरस से। वायरसेस का मैंने बोला था कि इनमें दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो इनमें प्रोटीन कोट होता है, कैप्सोमर जिसको हम कहते हैं प्रोटीन कोट होता है, और जेनेटिक मटेरियल होता है जो कि इन्फेक्शस होता है। जेनेटिक मटेरियल या तो डीएनए होगा वायरसेस में या आरएनए, लेकिन जो वायरस होते हैं इनमें सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है और वो भी होता है आरएनए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो virus differ from viruses in having DNA molecules without a protein coat, RNA molecules with a protein coat, RNA molecules without a protein coat. So option C इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया। इनमें जो ये वायरस होते हैं ये बस जेनेटिक मटेरियल होता है और वो भी आरएनए होता है। आरएनए आपका सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। सो जो वायरस होते हैं ये आरएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं और इनमें प्रोटीन कोट भी नहीं होता है। वाइल जो आपका वायरस है, वायरस में प्रोटीन कोट होता है और उनमें जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो या तो डीएनए होगा या आरएनए, लेकिन दोनों कभी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which among the following are the smallest living cells known without a definite shape, pathogenic to plants as well as animals and can survive without oxygen. So यहाँ पर आपको बोलना है इन चार में से वो कौन से ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो सबसे स्मॉलेस्ट सेल्स हैं और यहाँ पर उनकी कोई शेप नहीं है, हमेशा शेप चेंज करते रहते हैं और यहाँ पर पैथोजेनिक हैं प्लांट्स के लिए भी, एनिमल्स के लिए भी, और वो सर्वाइव करते हैं ऑक्सीजन के बगैर। सो वो कौन से हैं? वो आपके माइकोप्लाज्मा हैं, ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो ये दो तीन पॉइंट्स याद रखना रिलेटेड माइकोप्लाज्मा बहुत बारी पूछा गया है कि जो माइकोप्लाज्मा होते हैं ये सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल्स हैं, ये अपनी शेप को चेंज करते हैं, इसीलिए इनको हम जोकर्स ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। ये भी याद रखना, जोकर्स ऑफ माइक्रोबायोलॉजी हम माइकोप्लाज्मा को कहते हैं क्योंकि ये छोटे लिविंग सेल्स हैं, सबसे छोटे लिविंग सेल्स हैं, अपनी शेप को चेंज करते हैं और ये पैथोजेनिक है प्लांट्स के लिए भी, एनिमल्स के लिए भी, डिजीजेस करते हैं और ये रहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये सर्वाइव करते हैं विदाउट ऑक्सीजन। ये याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, all eukaryotic unicellular organisms belong to Monera, Protista, Fungi, bacteria. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option B, that is Protista. अगर हम मोनीरा की बात करें, मोनीरा इसमें सिर्फ प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स आपको मिलेंगे, लेकिन हमको क्या देखना है, यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर। मोनीरा आपका जो किंगडम मोनीरा है इसको हम किंगडम प्रोकैरियोटा भी कहते हैं क्योंकि इसमें सिर्फ प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं और वो कौन से हैं, वो आपके बैक्टीरिया हैं। चाहे आप साइनोबैक्टीरिया की बात करो या you bacteria की बात करो, जो माइकोप्लाज्मा जिसकी मैंने अभी बात की वो भी आपकी किंगडम प्रोकैरियोटा से बिलोंग करते हैं, माइकोप्लाज्मास या पी पी एल ओ ऑर्गेनिजम्स वो किंगडम मोनीरा या किंगडम प्रोकैरियोटा से बिलोंग करते हैं। अगर हम फंजे की बात करें, फंजे यहाँ पर इसमें हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स हैं किंगडम फंजे में, इसमें भी किंगडम फंजे, इसमें सिर्फ यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स आपको मिलेंगे, लेकिन इसमें यहाँ पर हमको क्या देखना है, यूकैरियोटिक तो किंगडम फंजे में है, लेकिन इसमें मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं किंगडम फंजे में, यूनिसेलुलर भी हैं, लाइक आपका यीस्ट है वो यूनिसेलुलर आपका ऑर्गेनिज्म है। ओके, यीस्ट जिसकी कल मैंने बात की पार्ट नंबर वन में, जो आपका यीस्ट है जिसको हम सैक्रोमाइसिस सर्वेसी भी कहते हैं, वो आपका यूनिसेलुलर है जो फर्मेंटेशन में मदद करता है। लेकिन हमको यहाँ पर क्या देखना है, ऑल यूकैरियोटिक, सभी यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर, लेकिन फंजे में बहुत ज़्यादा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, लाइक पेनिसिलियम आपका मल्टी सेलुलर है जो एंटीबायोटिक्स बनाने में मदद करता है। बैक्टीरिया की हमने बात की अभी, बैक्टीरिया किंगडम मोनीरा से बिलोंग करता है, लेकिन जो यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वो किंगडम प्रोटिस्टा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, the five kingdom classification was proposed by, जो पार्ट नंबर वन है उसमें मैंने डिस्कस किया है, आर एच विटाकर ने आपका five kingdom system of classification दिया था 1969 में, ये याद रखना ये डेट, क्योंकि ये डेट टेक्स्ट का डेट है।
नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो organisms living in salty areas are called as halophiles. अभी मैंने बोला जो साल्टी कंडीशंस में रहते हैं उनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं और ये आपके आर्किया बैक्टीरिया से बिलोंग करते हैं। मिथेनोजेंस के लिए याद रखना कि जो मिथेनोजेंस ये आपके मार्शी कंडीशंस में पाए जाएंगे और ये methane gas that is C H four gas produce करते हैं, यानी बायोगैस ये प्रोड्यूस करते हैं। ये याद रखना मिथेनोजेंस के रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आपके मिथेनोजेंस हैं ये भी प्रोकैरियोटिक हैं, आपके जो किंगडम मोनीरा है उसी में ये आपको इंक्लूड करने हैं और ये मीथेन गैस यानी बायोगैस प्रोड्यूस करते हैं और ये आपके मार्शी कंडीशंस में आपके पाए जाएंगे। और यहाँ पर जो काउ डंग होता है जिससे हम बायोगैस प्रोड्यूस करते हैं उसमें भी आपको मिथेनोजेंस मिलेंगे, लेकिन जो साल्टी कंडीशंस में रहते हैं इनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आप, naked cytoplasm, multinucleate and saprophytic are characteristics of Monera, Protista, fungi, slime moulds. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option D, that is slime moulds. Next question आप देख सकते हो, an association between roots of higher plants and fungi is called. यहाँ पर अगर आप ऑप्शन देखोगे तो वो ऑप्शन ही इसने नहीं दिया है। जो एसोसिएशन होती है roots of higher plants and fungi की, उसको हम कहते हैं माइकोराइजा। क्या? माइकोराइजा। सो ये आपका क्वेश्चन आया था 2020 के क्वेश्चन पेपर में bscnursing के कि जो एसोसिएशन होती हैं between the roots of higher plants, एक तो हायर प्लांट्स के रूट्स के बीच में और किसके बीच में, फंजे, रूट्स एंड फंजे के बीच में जो एसोसिएशन होती हैं उसको हम माइकोराइजा कहते हैं। ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती हैं, प्लस प्लस एसोसिएशन होती हैं, यानी म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म का हो, प्लस प्लस एसोसिएशन का हो, या सिम्बायोसिस का हो, या सिम्बायोटिक एसोसिएशन का हो, इसका मतलब है दोनों को फ़ायदा होता है। प्लस प्लस की निशानी मैंने यहाँ पर डिनोट की है कि दोनों को फ़ायदा होता है, चाहे आप रूट्स की बात करो उसको भी फ़ायदा पहुँचता है, या फंजे की बात करो उसको भी फ़ायदा पहुँचता है। सो जो एसोसिएशन होती है एक तो रूट्स के बीच में और दूसरा कौन सा है, फंजे। फंजे आपके ऑर्गेनिज्म हैं हेटेरोट्रॉपिक, इनमें जो एसोसिएशन होते हैं उसको माइकोराइजा कहते हैं। लाइकन भी एक एसोसिएशन है, कल के पार्ट में मैंने बात की, लाइकन एसोसिएशन होती है between algae and fungi. Okay, between algae and fungi, algae and fungi के बीच में एक एसोसिएशन होती है उसको हम लाइकन कहते हैं। और एक एसोसिएशन होती है एक तो roots of higher plants with fungi, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं माइकोराइजा। सो दो एसोसिएशन याद रखना, एक तो लाइकन और दूसरी mycorrhiza. Lichen is association between algae and fungi, whereas mycorrhiza is association between roots of higher plants and fungi.
नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, question number 34, contagium vivum fluidum was proposed by D J Ivanovsky, M W Beijerinck, Stanley, Robert Hooke. So ये सीधे ही टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन है, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। ये याद रखना, जो कंटेजियम वाइवम फ्लूडियम ये किसने प्रपोज किया था? एम डब्ल्यू बाइजर्निक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, two kingdom classification was given by. Five kingdom classification से पहले टू किंगडम CLASSIFICATION दी थी, किसने दी थी? Whittaker, Aristotle, Linnaeus, Darwin. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, that is Carolus Linnaeus. So Carolus Linnaeus ने two kingdom system of classification दिया था। उसके बाद 1969 में आर एच विटाकर ने five kingdom system of classification दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, cyanobacteria belong to the kingdom. किस किंगडम से साइनोबैक्टीरिया बिलोंग करता है? कई बार मैंने बोला है कि किंगडम मोनीरा जो आपका पहला किंगडम है या किंगडम प्रोकैरियोटा, और इसमें आपके बैक्टीरिया होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, diatoms the chief producers in the oceans belong to the group chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds. ये नीट में क्वेश्चन आया है ऑप्शंस में। सो जो डायटम्स होते हैं ये चीफ प्रोड्यूसर्स होते हैं ओशंस में, और ये किस ग्रुप से बिलोंग करते हैं? इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A, that is chrysophytes. यहाँ पर आप और एक क्वेश्चन देख सकते हो, organisms of which of the following kingdom do not have nuclear membrane. इन चार में से जो आपके यहाँ पर किंगडम्स हैं, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Monera, kingdom Plantae, कौन से किंगडम के ऑर्गेनिजम्स में आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं दिखेगा? ऑब्वियसली किंगडम मोनीरा, क्योंकि किंगडम मोनीरा आपका किंगडम प्रोकैरियोटा है, और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की खासियत यही है कि इनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, इनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है। वाइले जो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं जिसमें आपका किंगडम एनिमिलिया है, किंगडम प्लांटी है, किंगडम फंजे हैं, किंगडम प्रोटिस्टा है, उनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, उनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, इसी वजह से हम उनको यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following pigments is present in cyanobacteria. जो साइनोबैक्टीरिया है इनमें एक प्रॉपर्टी है कि ये फोटोसिंथेसिस करते हैं, बिकॉज इनमें क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है और वो होता है क्लोरोफिल ए। याद रखना कि साइनोबैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस करते हैं और इनमें क्लोरोफिल होता है क्लोरोफिल ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, which of the following pairs come under the group chrysophytes? Option A diatoms and euglena, option B euglena and trypanosoma, option C diatoms and desmids, option D Gonyaulax and desmids. इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C diatoms and desmids. ये ऐसे पेयर हैं जो क्राइसोफाइट्स के अंडर आते हैं, डायटम्स एंड डेस्मिड्स। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो, which of the following are parasitic fungi on the mustard plant. Mustard plant पे कौन से पैरासिटिक फंजे आपको देखने को मिलेंगे? अल्विगो, सीनिया, यीस्ट, उस्टेलेगो। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। ये याद रखना, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है कि जो आपका मस्टर्ड प्लांट है उस पर कौन से पैरासिटिक फंजे आपको देखने को मिलते हैं। So Albugo is parasitic fungi on mustard plant, ये याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following is used extensively in biochemical and genetic work? Option A Agaricus, option B Alternaria, option C Neurospora, option D Mucor. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, that is Neurospora. Neurospora extensively use होता है बायोकेमिकल एंड जेनेटिक वर्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following is are examples of deuteromycetes. जो आपका फंजे हैं उसमें आपका फाइकोमाइसीट्स है, आस्कोमाइसीट्स हैं, बेसिडियोमाइसीट्स हैं एंड डिटीरोमाइसीट्स हैं। जो आपका किंगडम फंजे हैं, किंगडम फंजे इसमें आप चार ग्रुप्स पढ़ते हो, phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes. जो डिटीरोमाइसीट्स हैं यहाँ पर आपको देखना है कि इन तीन में से डिटीरोमाइसीट्स की कौन कौन सी एग्जाम्पल हैं। अल्टरनेरिया भी इसकी एग्जाम्पल है, कॉलिटोट्राइकम भी इसकी एग्जाम्पल है, ट्राइकोडर्मा भी इसकी एग्जाम्पल है। ये एग्जाम्पल्स याद रखना। और जो ये चार ग्रुप्स हैं, चारों ग्रुप्स की एग्जांपल्स याद रखना, टेक्स्ट पे इनकी एग्जांपल्स हैं, लेकिन डिटीरोमाइसीट्स की ये आपकी तीन हैं। सो फंजे को आप डिवाइड करते हो phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes में। और डिटीरोमाइसीट्स की ये तीन एग्जाम्पल याद रखना, सिर्फ टेक्स्ट की एग्जाम्पल्स याद रखना, that is Alternaria, Colletotrichum, Trichoderma. Okay, C A T cat याद रखना। Okay, C A T cat. Next question आप देख सकते हो, which of the following is not a viral disease? Option A AIDS and mumps, option B smallpox and herpes, option C influenza, option D cholera. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, ये कॉलरा आपकी वायरल डिजीज़ नहीं है। एड्स, मम्प्स ये दोनों आपकी वायरल डिजीज़ हैं, स्मॉल पॉक्स एंड हर्पीज़ ये दोनों आपकी वायरल डिजीज़ हैं, इन्फ्लुएंजा भी वायरल डिजीज़ है, लेकिन कॉलरा बैक्टीरियल डिजीज़ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, the genetic material of viruses include. ये मैंने डिस्कस किया है इससे पहले भी कि जो वायरसेस होते हैं इनमें दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो प्रोटीन कोट और जेनेटिक मटेरियल। लेकिन जेनेटिक मटेरियल या डीएनए होगा या आरएनए, दोनों कभी भी नहीं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो only RNA, only DNA, RNA and DNA both, RNA और DNA, one nucleic acid in a virus. So यही इसका करेक्ट ऑप्शन है, या तो आरएनए होगा या डीएनए, लेकिन दोनों कभी भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो मिथेनोजेनस के रिलेट, ये भी बहुत बारी पूछा गया है मिथेनोजेनस के रिलेट। यहाँ पर आपको बोलना है इन चार में से नॉट करेक्ट मीन्स गलत स्टेटमेंट, रॉन्ग या फॉल्स स्टेटमेंट, इन चार स्टेटमेंट्स में से बोलना है। मिथेनोजेनस की बात करें, इससे पहले भी मैंने बोला कि ये आर्किया बैक्टीरिया या किंगडम मोनीरा या किंगडम प्रोकैरियोटा से बिलोंग करते हैं और किंगडम मोनीरा में आर्किया बैक्टीरिया से बिलोंग करते हैं। सो ऑप्शन ए तो करेक्ट स्टेटमेंट है। ऑप्शन बी की अगर हम बात करें they live in marshy areas, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है, इससे भी पहले मैंने बोला। ऑप्शन डी की बात करें, ये प्रेजेंट होते हैं रूमिनेंट्स के एनिमल्स में, यस ये भी ठीक है, लाइक काउ के जो रूमिन होता है, स्टोमक होता है, उसमें रहता है, या बफेलोज़ के रूमिन में रहते हैं, ओके, और इनका जो डंग होता है उसमें रहते हैं। फिर इससे हम बायोगैस भी प्रोड्यूस करते हैं मिथेनोजेनस से, और ये मार्श प्लेसेस पे भी रहते हैं। तो इसका जो गलत स्टेटमेंट है इन चार स्टेटमेंट्स में से वो ऑप्शन सी है, methane is their preferred carbon source, लेकिन ये इनका प्रेफर्ड कार्बन सोर्स नहीं होता है। लेकिन जो ए बी डी हैं वो तीनों स्टेटमेंट्स ठीक हैं, ऑप्शन सी इसका गलत स्टेटमेंट है, हमको इसमें से गलत स्टेटमेंट ढूंढना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, T O Diener discovered a new infectious agent that was smaller than viruses and have following characteristics. Characteristics आप यहाँ पर देख सकते हो, it causes potato spindle tuber disease, it has free RNA, molecular weight of RNA is low, identify the infectious agent. तो कौन सा इन्फेक्शियस एजेंट टी ओ डायनर ने डिस्कवर किया था और जो छोटा था किसे, वायरस से, और जो यहाँ पर जिसने पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज़ की है, जो सिर्फ फ्री आरएनए है, जिसका मॉलिक्यूलर वेट आरएनए का कम है। पार्ट वन में भी डिस्कस किया, इस पार्ट में भी मैंने इसे पहले इसको डिस्कस किया, उसको हम वायरॉइड कहते हैं। वायरॉइड सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है और वो भी आरएनए होता है आपका वायरॉइड। सो आपका वायरॉइड यहाँ पर टी ओ डायनर ने डिस्कवर किया था। ये स्मॉल होता है वायरस से, ये पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज़ करता है, ये फ्री आरएनए होता है और जो आरएनए का मॉलिक्यूलर वेट होता है वो बहुत ही कम होता है। ये पॉइंट याद रखना।